Hello YouTube, this is Vicky, you are watching Art Balaghat. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हाई डेफिनेशन या बेहतर फिनिशिंग कैसे करना चाहिए और इस फोटो में मैंने कैसे करके दिखाया है, किस प्लगइन का यूज़ किया है, इन सारी चीज़ों को समझेंगे। तो बने रहिए आप हमारे साथ। और यहाँ पर मैं बता दूँ कि ये बेसिक टूल्स के ज़रिए भी किया जा सकता है। Photoshop के अंदर में सब कुछ है, बस तरीका अपना अपना है कैसे किस चीज़ में वर्क करना है। लेकिन मैं यहाँ पर किसी प्लगइन का यूज़ करके इन चीज़ों को समझा रहा हूँ आप लोगों को, ताकि आप आसानी से जल्दी में इजी वे में क्विक फास्ट वर्क कर पाएंगे, इसलिए इन चीज़ों को मैं बता रहा हूँ। लेकिन ये पेड प्लगइन है, उम्मीद है कि आपके पास ये चीज़ें अवेलेबल होगी। अगर नहीं है चीज़ें अवेलेबल, तुरंत Instagram पे आओ, भाई बताएगा आपको चीप प्राइस में कैसे प्राप्त हो सकेगा। यहाँ पर कंपेयर करके देखते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे कि मैंने सिर्फ वन क्लिक में एडवांस लेवल पर इस चीज़ को, मुझे इजी लगता है, इसलिए मैं आपको बोलूँगा कि ये एडवांस है, क्योंकि ये एडवांस है ज़रूर, चीज़ों को समझने का भी हेरफेर यहाँ पर वर्क करता है। ये पहले कुछ इस तरीके की फ़ोटो थी, अब कुछ इस तरीके की है। अगर इसको थोड़ा और जूम करूँगा तो आप समझ पाएंगे कि अगर आप डिटेलिंग चेक कर पाएँ तो पहले कुछ ऐसा था, अब कुछ ऐसा है। ध्यान से अगर आप देखें तो आपको समझ में आएगा कि ये इस तरीके के इसमें थोड़े से सर्कल्स बने हुए हैं, डार्क सर्कल टाइप के, यहाँ पर लाइनें बनी हुई है, थोड़ा सा ये डस्ट वगैरह है फेस पे। लेकिन इसको अगर आप देखेंगे तो नीट एंड क्लीन, प्योर ज़बरदस्त तरीके से इसको क्लीन किया गया है फिल्टर के ज़रिए। इस चीज़ को समझते हैं कि कैसे इसको बनाया गया। और यहाँ पर जो देखेंगे, ये जो देखेंगे जो वो बाल है ये भी हट जाएगा, बिल्कुल क्लीन हो जाएगा। ये चीज़ बहुत ही बेहतरीन तरीके से इसको मैंने डिज़ाइन करने की कोशिश किया है। अब इसको समझते हैं। आपने समझ तो लिया कि कैसे, हाँ हो सकता है कि आपको लग रहा हो कि ये तो बहुत ज़्यादा फिनिशिंग कर दिया आपने, लेकिन ये चीज़ मैं क्यों बता रहा हूँ, इसकी दो वजह है। सबसे पहली चीज़, ऐसा हमको बनाना चाहिए क्या? तो हाँ भी और ना भी। टाइम पड़ने पर ऐसा फ़ोटो बनाना चाहिए और नहीं पड़ने पर ज़रूरी भी नहीं है, ओरिजिनलिटी भी नज़र आनी चाहिए। उसके साथ साथ बता दूं, वेडिंग एल्बम फोटोग्राफी में कभी भी हम कंप्रेस करके फ़ोटो को डालते हैं। कंप्रेस में बहुत से बहुत ज़्यादा जूम करके फ़ोटो को डालते हैं, वहाँ पर आपको इस चीज़ की बहुत ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि पेज जब आता है तो पिक्सल्स फटे नहीं दिखने चाहिए, बिल्कुल एच डी क्वालिटी में दिखना चाहिए, ज़बरदस्त तरीके से आपको प्रीव्यू नज़र आना चाहिए। तो उस हिसाब से ये बेहतर है और वहाँ पर इसका यूज़ करना चाहिए। और वेडिंग एल्बम फोटोग्राफी के लिए बहुत ही सारी चीज़ें मैंने बनाया हुआ है, छः सौ से ज़्यादा वीडियोस है, जाके आप देखो और समझो कि कौन कौन सी चीज़ें कहाँ कहाँ मैंने समझाया है। यहाँ पर इस फोटो को पूरा क्लोज कर दूंगा मैं, ताकि आपको शुरू से समझ में आ जाए। यहाँ से क्लोज, यहाँ से क्लोज कर लेने के बाद में इस फाइल का ओरिजिनल फोटो मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करके लेके आऊँगा Photoshop में। इस फाइल को थोड़ा जूम करूँगा, ये इतना जूम कर लेता हूँ मैं, और थोड़ा सा जूम करूँगा, यह थोड़ा ठीक है, इतना ही काफ़ी है मेरी समझ से। और अब इसमें हम फिनिशिंग करेंगे। सबसे पहले इसका डुप्लीकेट कर लेते हैं, यहाँ से डुप्लीकेट, और यहाँ पर ज़ीरो वन डाल देता हूँ और इसका ओके कर देता हूँ। ये फाइल बन के तैयार हो चुकी है। यहाँ से मैं इसको एडजस्टमेंट में आऊँगा, लेवल में आऊँगा और थोड़ा सा लेवल बढ़ाऊँगा, बस इतना काफ़ी है, मेरी समझ से इतना बेहतर होगा। ठीक है, ओके क्लिक कर दिया। दो फिल्टर्स का यूज़ करना है, ज़्यादा नहीं करूँगा। इस वाली चीज़ में थोड़ा कम समझेंगे इस चीज़ को। यहाँ से आना है और यहाँ से आना है नॉइज़ में और यहाँ से डस्ट एंड स्क्रैचेस, तो ये चार है तो इसको वन में क्लिक करके ओके कर देंगे और इधर फेड में आके इसको कम कर देंगे क्योंकि मुझे यहाँ पर कम चाहिए। और इसका लेयर मोड बदल के इसको सॉफ्ट लाइट में क्लिक कर देंगे और यहाँ ट्वेल्व कर देंगे, तेरह चौदह काफ़ी हो जाएगा और ओके कर दूंगा, बस हो गया। फिल्टर पे आना है, पोर्ट्रेचर में जैसे क्लिक करेंगे सॉफ्टवेयर ओपन हो जाएगा। टेक्निकल इशू की वजह से मैंने इसको रिकॉर्डिंग दोबारा से किया है। सिंगल क्लिक में इधर टच करना है, हाई डेफिनेशन पे रखते हुए इसको क्लिक करेंगे जैसे वैसे ये चीज़ एक्टिव हो जाएगी। ऑटोमेटिक सॉफ्टवेयर डिटेक्ट कर लेगा और ये वर्क करेगा। इंटर मारेंगे, प्रोसेस चलने के बाद में आपको फिनिशिंग नज़र आने लगेगी, लेकिन यहाँ पर बहुत ज़्यादा फिनिशिंग नहीं होगी, कुछ थोड़ा सा चेंजेस आपको नज़र आएगा। वजह यह है कि सॉफ्टवेयर वर्क करता ज़रूर है लेकिन वो एक लिमिट में करता है, उसको हाई डेफिनेशन में यूज़ करने के लिए और भी तरीके से यूज़ करते हैं। दूसरा सॉफ्टवेयर नेट इमेज का ओपन कराया मैंने, यहाँ से इसको वन क्लिक में सेट करेंगे। उसके बाद में आगे देखेंगे ऑटो मैच में क्लिक करेंगे, ये मैच करा लेगा, ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लेगा। उसके बाद नॉइज़ फिल्टर सेटिंग ऊपर आपको बटन दिख रहा है ऑटो मैच के जस्ट ऊपर, अपने आप उसमें क्लिक करेंगे, ये डिटेक्ट कर लेने के बाद में, और यहाँ पर चेक कर लेंगे, प्रीव्यू करा के भी देख लेंगे, थोड़ा जूम कर लेंगे। यहाँ पर आपको शॉर्टकट्स भी नज़र आ रहे हैं, कटआउट लगा है और चेक करेंगे कितना फिनिश कर रहा है। अब इसकी एडवांस सेटिंग को समझते हैं कि कैसे वर्क करता है और कहाँ-कहाँ इन चीज़ों में चेंजेस देखे जा सकते हैं और किए जा सकते हैं। अभी यहाँ पर इधर पे सारे टूल्स को स्क्रीन पर आपको नज़र आ रहा है किस तरीके से मैंने इसको चेंजेस कर रहा हूँ। यहाँ ध्यान से समझेंगे, आपको हर क्लिक में चीज़ें समझ आती चली जाएगी कि कौन सी चीज़ कब और कहाँ कैसे काम कर रही है। इनको थोड़ा सा एडजस्ट करेंगे, इमेज के ऊपर डिपेंड करता है चीज़ें कैसे एडजस्ट करनी है। यहाँ ध्यान से समझ लेंगे किस टूल को कैसे यूज़ कर रहा हूँ मैं और कैसे कैसे एडजस्ट कर पा रहा हूँ। यहाँ बारीकी से समझने के बाद आपको समझ में आ जाएगा कि कितनी हाई डेफिनेशन तक इसको ले जाया जा सकता है। इसके अलावा भी इसके और मोड को चेंज किया जा सकता है। ये डिफ़ॉल्ट मोड पे यूज़ हो रहा है, स्क्रीन पे आप देख रहे होंगे। बाकी पूरी प्रोसेस को समझो कि कैसे कैसे सर्कल्स लाइंस जो स्क्रैचेस थे उसको सिर्फ वन क्लिक में सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिक डिटेक्ट करके कैसे नीट एंड क्लीन कर दे रहा है। तो इस प्लगइन का बेनिफिट ये है। और इसके अलावा इसमें और भी यूज़ किए जा सकते हैं जो कि आप सेटिंग देख रहे हैं। मैं यहाँ पर कोई पर्टिकुलर सेटिंग नहीं बता रहा हूँ आपको, मैं एडजस्ट कर रहा हूँ। वजह यह है कि हर फोटो में सॉफ्टवेयर अपनी सुविधा अनुसार चीज़ों को एडजस्ट करता है, मीन्स चीज़ों को वहाँ पर ऐसे काम करता है जिसमें जितनी ज़रूरत हो, जैसे तुम चलाना चाहते हो उस टाइप से चीज़ें काम करेगी।
यहाँ पर देख लेंगे सारी चीज़ों को, उसके बाद में आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे कैसे वर्क कर रहा है। सारी कुछ सेटिंग कर लेने के बाद आपको ये भी समझना है कि शार्पनेस भी ज़रूरी है, सारी चीज़ें ज़रूरी है। हाई क्लीनिंग चाहिए आपको, लेकिन कुछ चीज़ों को वहाँ पर आप कॉम्प्रोमाइज़ करना भी पड़ेगा और नहीं भी करना पड़ेगा। ज़रूरी नहीं है कि सारी चीज़ें गड़बड़ हो जाए, सारी चीज़ें बेहतर हो, लेकिन मेरी समझ से बेस्ट से बेस्ट यूज़ करना ही बेहतर होगा। किसी फ़ोटो को अगर इतना फिनिशिंग करना है तो 30 से 40 मिनट का वक्त आपको लगेगा, लेकिन इस प्लगइन की मदद से आप कितने जल्दी इस पर वर्क कर रहे होंगे ये आप देख सकते हैं। यहाँ पर कुछ गड़बड़ी अगर आपको समझ में आ रही होगी समझेंगे, अप्लाई कर देंगे, ये एक्टिव हो जाएगा। एक्टिव हो गया। अब देखेंगे सिंगल क्लिक में यूज़ करके कि कैसे इसने काम करा है, पहले और अब, पहले और अब। इसको फेड कम करके देखेंगे कैसे वर्क कर रहा है और कितना बेहतर वर्क कर पाया। अब यहाँ पर क्वालिटी आपको नज़र आ रही होगी, थोड़ा सा गड़बड़ भी है, दोनों ही चीज़ कहना चाहूँगा मैं। यहाँ पर चीज़ें दोनों ही तरफ काम करती है। वजह यह है कि हाई फिनिशिंग ज़रूरी है, लेकिन एक लिमिट तक ज़रूरी है। अगर बहुत ज़्यादा हो जाए तो ये ख़राब लगने लगता है। लेकिन अगर आप वेडिंग एल्बम फोटोग्राफी बनाते हैं तो ये काफ़ी बेहतर तरीके से आपको चीज़ें समझ में आएगी। अब यहाँ पर आप समझ सकते हो, इसको थोड़ा सा डार्क कर देना बेहतर होगा। कंट्रास्ट ब्राइटनेस बढ़ा देते हैं हल्का हल्का, और लेवल भी बढ़ाएंगे थोड़ा सा, वो देखेंगे आप। आ, देखेंगे थोड़ा मिस्टेक हो गया, यहाँ से कर्व बढ़ा देते हैं थोड़ा सा। कर्व बढ़ाने के बाद फिर थोड़ा लेवल चेक कर लेंगे, थोड़ा एडजस्ट करेंगे इसको। ध्यान से देखेंगे तो सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। ये मैंने दोबारा से वॉइस रिकॉर्ड किया इसलिए चीज़ें ना समझ में आ रही हो, लेकिन फिर भी कोशिश करूँगा कि बेहतर इंप्रूवमेंट हो सके। पहले और अब में चेंजेस आप देख सकते हैं। इतना अगर नहीं भी चलाते तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन काफ़ी बेहतर है। इसमें थोड़ा सा और कुछ चीज़ों का यूज़ करेंगे, वो आगे देखो और समझो। यहाँ पर आप चाहें तो शार्पनेस भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मेरी समझ से काफ़ी बेहतर है। इतना ज़्यादा भी नहीं करना था। और इसका रिजोल्यूशन कम होने की वजह से कुछ पिक्सल्स फटेंगे भी, क्योंकि 72 के रिजोल्यूशन में ये बेहतर तो नहीं होगी, कम से कम 300 का रिजोल्यूशन होना चाहिए था। लेकिन सिर्फ और सिर्फ मैं एजुकेशन वे के लिए चीज़ों को बना रहा हूँ, ट्यूटोरियल को ओनली फॉर एजुकेशन पर्पस के लिए बना रहा हूँ, इसका यूज़ नहीं कर रहा हूँ मैं अभी। इस फोटो को सिर्फ आपको दिखाने के लिए ही बनाया जा रहा है, इसीलिए मैं इसमें रिजोल्यूशन कम भी है तो चल रहा है। लेकिन आप लोग कभी भी कोई चीज़ पर्टिकुलर पार्ट फोटो डिज़ाइन करें तो उस चीज़ का रिजोल्यूशन 300 अनिवार्य रूप से रखें, ताकि वो एक बेहतर इम्प्रूवमेंट दे सके क्वालिटी के मायने में। अब आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कितने बेहतर तरीके से इसमें फिनिशिंग आई है। अगर आप कंपेयर करके देखे होंगे तो आपको चीज़ें समझ में आई होगी।
किस चीज़ में कैसे काम करता है, कौन सी चीज़ कैसे काम कर गई और यहाँ पर आपको कैसे कैसे यूज़ करना चाहिए था। तो मेरी समझ से मुझे लगता है कि आज के टॉपिक पर ये चीज़ सही थी और अच्छा लगा होगा आपको वीडियो तो लाइक करें। और ये दोनों ही फ़िल्टर पेड है, इसका फ्री वाला वर्जन अगर आपको चाहिए, मीन्स फ्री में अगर आप ये चीज़ करना चाहते हैं तो वीडियो ऑलरेडी डाल दिया है या और बना देंगे, कैसे करते हैं वो चीज़ सब बताया है। तो आज के टॉपिक पर सिर्फ यही चीज़ थी। ये चीज़ फ्री में करना चाहते हो तो आपको टूल्स के जरिए ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, बस बाकी इतना करना आसान है। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे ज़रूर लाइक करें। सॉफ्टवेयर बाय करना हो Instagram पे आओ, तुरंत बताऊंगा कितने प्राइस में आपको कैसे सॉफ्टवेयर बाय करना होगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you, धन्यवाद, जय भीम।